दमपद 62-62 बाल बगगो इसकी दो कथाएं हैं एक कथा बुलकुल सिंपल साधा है और दूसरी कथा बड़ी रंग ब्रंगी और रंगों से भरी चमतकारिक है चमतकार का तो कहीं कोई नाम पूरे धम में, बुद्ध में, संग में कहीं है नहीं किसी ने का चमतकार का नाम भी लिया तो उसने धम और संग के नियम को तोड़ा उसको उसका धंड भी मिला और भगवान बुद्ध ने इस पश्रूप से मना भी किया और कभी कुछ चमतकार की बात कुनों ने की भी नहीं मगर साहिते तो साहिते है और कथा तो कथा है कथा कहां कहां से घुमके क्या क्या बन जाती है कितना रस उसमें डाल देते हैं कितना उसमें रंग डाल देते हैं कितना चमतकार डाल देते हैं इसा रंग वरंगा कैनवास बना देते हैं कि आदमी खिचा चला जाता है। जर्म लेने के बाद में उस समय भगवान बुद्ध से मिल जाते हैं और वो अपने किसी अच्छे काम के फल सरूप वो व्यक्ति धम्म को सीखना सुरू कर देता है। जो पिछले जनम के अनुभव थे यानि जो पिछले वर्जन थे जहां से उनकी फाइल लगाता लगाता ट्रांस्फर हो रही थी सबसे पहले वो उनने अनुभव किये देखे। तो ये जो पुराने फाइल फोल्डर को अनुभव करने की ताकत विपस्टना में के बाद में आ जाती है ऐसा माना जाता है। ये ठीक आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे कल की घटना है तो आपको आज याद है, एक महिने पहले की कम याद है, एक साल पहले की और भी कम याद है या प्रमु घटना याद है। मगर अगर आप बहुत ज़्यादा आराम से बैठें और सोचना सुरू करें तो घटना घटना से जुटती चले जाती है और आप अपने बच्पन तक की घटना को ऐसा ही अनुभव कर लेते हैं जैसे वो घटना घटी है। भले ही उसके उस समय रंग याद नहीं रहते हैं क्योंकि सारे जो पिच्टर चलती हैं वो माइंड में ब्लैक और वैट चलती हैं रंग ब्रंगी नहीं चलती हैं और उनके भाव ज़्यादा आते हैं कि हमें कैसा उस समय महसुस हुआ कैसा नहीं हुआ उस भाव के अधार प वो इतना बारीक अपना देख लेते हैं कि वो अपने मा के पेट की भी फाइले देख लेते हैं और उससे पीछे की भी देख लेते हैं कि उनका बर्त कहां से टांसर होके वो फाइल आई है तो वो जो व्यक्ति था कंजूस व्यक्ति उसने अपनी फाइल खोल के देखा उसने बहुत ज़्यादा कंजूस था, उसका एक बेटा था, तो उसने अपने बेटे को अनुभव किया, उसने अपनी परानी अवस्ता को अनुभव किया, और ये बात भगवान बुद्ध को बताई, अब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही, जो गाथा नंबर बासट है, एक कहानी ये है, अब दूसरी कहानी क्या है, उसको भी जराद देख लिए, एक आनंद नाम का सेथ है, बहुत ज़्यादा बड़ा सेथ है सावित्ती के अंदर, बड़ा उसके पास पैसा है, पांच घड़े भरकर उसके पास में मुद्राएं है, उसका एक बेटा है मूल सिरी, मूल सिरी का मतलब है, मूल माने मुख्य और सिरी माने सर यानि के हैड हो गया, बनी मुख्य से, जैसे स्री मान होता है, ऐसे ही बहुत सिरी होता है, मैंने इस पर एक वीडियो भी आपको बनाई है, आप देख रहे हैं, तो मूल सिरी को वो कुछ भी पैसे नहीं देता है, न वो भी अपने बेटे को नहीं बता पाता कि वो कहां दबे हुए हैं और ऐसे ही मड़ जाता है कहानी आगे चलती है और कहते हैं कि वो पास की एक गरीब और दरिद वस्ती में जाके जनम लेता है एक औरत के पेट में गर्ब में धारण करता है तो अचानक उस गरीब वस्ती की और जादा हरत खरावने लगती है उनको खाना भी नहीं मिलता तो गरीब लोग सारे सभा करते हैं और सभा करने के बाद कहते हैं कि यह अचानक विद्दा आई है यह क्यों आई है तो वो कहते हैं कि इस औरत को जो ये औरत है अभी गर्बती होई है इसके गर्ब के कारण हमारी विद्दा आई है इसको निकाल दो उस औरत को निकाल देते है वो औरत परसान होके दोदर घूमती रहती है बीक मांगती रहती है और एक बच्चे को जनम देती है जो आनंद से उसका लालन पालन होता है एक वार वो ऐसे भीक मांगते मांगते घूम रहाता है तो उसको अपने पुराने घर के आगे से निकलता है तो उसकी स्मर्ती में आता है, स्मर्ण में आता है, मेमोरी में आता है, मैच करता है कि ये तो पुराना घर है और ये मेरा बेटा है तो वो बे धड़क उस घर में घुच जाता है उसके बेटा जो मूलसरी होता है उसके भी बच्चे हो चुके हैं उसके बच्चे और मूलसरी मिलके उसकी पटाई करते हैं और उसको बाहर फैंक देते हैं सड़क पर मार कर जब उसे मार प इसको भाव को पढ़ सकते हैं उसकी मेमोरी खोल सकते हैं तो वो देखते हैं कि ये पराने समय में इसका पिता था और ये मूल सिरी इसका बेटा था तो वो उसको अपने बास बलाते हैं फिर उस मूल सिरी को बलाते हैं पांचों गड़े निकाले जाते हैं तो आनंद को यकीन होता है मूल स्री को यकीन होता है कि आनंद उसके पिता है फिर आनंद मूल स्री भगवान बुद्धी स्रण में चला जाता है और आनंद भी भगवान बुद्धी स्रण में जाता है इस प्रकार फिर भगवान बुदिये गाथा कहते है ये दो गाथाएं हैं सेम एक गाथा की एक जो कथा है एक जो कहानी है वो बहुत सिंपल है लॉजिकल है साइंटिफिक है और जो दूसरी वाली है वो चमतकासर भरी पड़ी है मगर चमतकारवाली जो कहानी हैं वो एक वार में याद हो जाती है और जो scientific कहानी है वो याद नहीं होती है क्योंकि चमतकारी कता हमारे मन को बहुत ज़्यादा एक्टेक्ट करती है हम उसके तत्याखों नहीं देखते कि ये ठीक है या नहीं है किसी से अंत्विस्वास बढ़ता है इसी से धम खतम होता है और इसी से धम खतम भी हुआ है क्योंकि किसी भी हालत में कहीं कोई जो दरिद लोग है वो इतने ग्यानी नहीं है कि किसी के गर्ब में यह पता कर सके नहीं अगर कोई पढ़ सकता है तो वो फिर दर्द नहीं रहेगा बहुत सारी बाते इसमें हैं क्योंकि भगवान बुद्ध जा रहे हैं मार पीट के उसमें फैंक दिया है फिर मट के देखे उसमें और बदल लिया यह सब कालपनी कथाएं हैं जो लोगों को याद करने के लिए हैं इसलिए मैंने पहले भी बताया है और मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि जो गाथाएं हैं वो ठीक हैं सारी गाथाएं लगभग जो गुद्धने कही हैं वो ठीक हैं मगर विपस्टना के आधार पे आप चेक कर सकते हैं कि वो गताएं वो खीक हैं या नहीं हैं पर कताएं तो कताएं होती हैं इसलिए कताओं के सार को scientific way में लें और उनको सीखें उनको तक्ते को जानें तो गाता इस प्रिकार है पुत्ता मत्थी धन मत्थी इती बालो विहाईयती अत्ता ही अत्तनो नत्थी कुतो पुत्ता कुतो धनन पुत्ता मत्थी धन मत्थी पुत्ता मत्थी का मतल है पुत्ता माने पुत्तर और मत्थी माने मम और अत्ती यानि मैं हूं या मैं है यानि मेरा मैं मेरा यानि पुत्तर मेरा धन मत्थी मेरा धन यानि मेरा पुत्तर मेरा धन इती बालो विहायती इती बालो इती जो सब्द है वो बहुत कमाल का है इती माने होता है ऐसा इती माने होता है ऐसा और इती सब्द सही इतियास बनाए इती है इतिहा और इतिहास इतिहा होता है जो जानकारी खटी होती है उसको इतिहा बोलते है इतिया माने होता है कि जो जानकारी जो कथन है उसको अगर पुन्राबरत किया जाए तो वो इतिया होता है और अगर उसको एकाउंटेबल किया जाए तो वो इतियास हो जाता है यानि कि जितनी जानकारी है जो कहा गया है वो इतिया हो गया जो उसको पुनलावित किया गया वो इतिया हो गया और अगर उसको एकाउंटेबल करके श्टोर किया जाए तो वो इतियास हो गया ये पाली का सब्ध है इतियास इति से बना हुआ है इति माने ऐसा इति बालो विहायती इति बालो का मतलब है जो कम गुद्धी का है, अज्यान है, जो जानता नहीं है, जो धम को नहीं जानता, जो धम को नहीं देखता, जो बुलकुल ही इन्नो सैंस कह सकते हैं क्रैसे, या जिसको हम कह सकते हैं, जो इम्मेचौर है, यानि कि जो इम्मेचौर है, उसको बाल बोलते हैं, इती बालो विह अत्तनो नत्ति अत्ता ही का मतलब है अत्त माने स्वयम यानि स्वयम ही माने निश्चर यानि वास्त में यानि स्वयम ही वास्त में अत्तनो नत्ति अपना ही नहीं है नत्ति माने नहीं है यानि कि जो मैं हूँ जो स्वैम हूँ मैं खुद अपना नहीं हूँ यानि मैं भी खतम हो जाऊँगा मैं भी अपना नहीं हूँ कुटो पुत्टा कुटो धनन कुटो माने जैसे हम कहते हैं जारंधर तो, पंजाब तो, हर्याना तो दिल्ली तो, अमरसर तो ये पंजावी सवद है जो पाली में आज भी चलता है तो का मतलब से और कूम आने होता है कहां यानि कुतो का मतलब है कहां से कहां से पुत्ता यानि कौन सा पुत्र कहां से पुत्र और कुतो धन और कहां से धन कहते हैं कि जब मैं मेरा ही सरीर नहीं है मैं खुदी नहीं हूँ तो काय का धन और काय का बेटा जबकि मैं हाय हाय करता फिर रहा हूँ मेरा बेटा, मेरा धन, मेरा धन ये जो मुर्ख लोग हैं वो सब अपना नश्ट कर लेते हैं इस बात में ये कहते कहते कि ये मेरा बेटा है ये मेरा धन है क्योंकि आदमी को अपने धंसे भी बहुत ज़्यादा प्यार होता है और अपने बेटे से भी प्यार होता है और मरते मरते भी अपने बेटे और धंसे उसको बहुत ज़्यादा प्यार रहता है ये इतना बड़ा राग है, इतना बड़ा राग है कि मरते मरते भी साथ जाता है आदमी इसको साथ लेके जाता है और फिर नया जीवन भवचक्र में पाता रहता है जो मुर्क लोग हैं, जो जानते नहीं हैं, जो इमेचौर लोग हैं जो परिपक नहीं है यह परिपक लोग हैं वो सब अपना नष्ट करते हैं इस बात में कि यह मेरा बेटा है यह मेरा धन है यह मेरा पुत्र है यह मेरा धन है अरे जब सरीर ही तुम्हारा नहीं है तो तुम्हारा बेटा कैसे हो जाएगा और तुम्हारा धन कैसे हो जाएगा तो कहां का धन और कहां का बेटा इस गाथा को बहुत सिंपल गाथा है और बहुत अच्छी तरह से भगवान बुद्र ने बताई जब उसने अपनी इसमती बताई बिहार पने पुत्र और अपने धनकी ऐसे से राग की भावनाय आ रही है तब ये गाथा कही बहुत इंपोर्टन गाथा है धन्यवाद ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप youtube पे चला सकते है अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे क्या हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामू तू थियंपी बुद्धं सर्णं गच्छामू दूथियंपी दम्मंग सर्णं गच्छामू तू थियंपी दम्मंग सर्णं गच्छामू बुखियं पी संगं सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी संगं सर्णं कच्छामी कामेस मिच चरविर्मनी सिखाप दिंग स्माधियामी कामेस मिच चरविर्मनी सिखाप दंग स्माधियामी कामेस मिच चरविर्मनी सिखाप दिंग स्माधियामी